दिल्ली में सत्ता के गलियारे से लेकर किसानों की मंडी और राशन की दुकानों तक बिचौलियों को हटाने की मुहिम ये चौकीदार ने छेड़ के रखी है।
नमस्कार, मैं madhukar vajpayee, हिंदुस्तान समाचार के डिजिटल प्लेटफॉर्म HS news पर आपका स्वागत है। Supreme Court ने तीन बड़े फैसले सुनाए। Sabarimala mandir विवाद में कोर्ट ने महिलाओं की एंट्री को जायज बताया, लेकिन इस मामले को उच्च पीठ के हवाले कर दिया। इसके अलावा Rahul gandhi और राफेल पर भी सुप्रीम फैसला आया। चुनाव में राफेल राफेल चिल्लाने वाले राहुल आखिर आज कहाँ हैं? चुनाव के दौरान राफेल में घोटाला होने का दावा ठोकने वाले राहुल इस मामले में एक भी सबूत पेश नहीं कर पाए और माफी माफी कह के निकल लिए। आखिर आज Supreme Court ने Rahul gandhi की माफी को स्वीकार कर लिया। शीर्ष अदालत ने Rahul gandhi के माफीनामे को स्वीकार करते हुए उन्हें नसीहत दी कि भविष्य में कोर्ट से जुड़ी किसी भी मामले में किसी भी प्रकार का राजनीतिक भाषण देने में सतर्कता बरतें।
modi को उन्हें गाली देनी है, मैं जानता हूं। modi पर वो किसी भी तरह एक दाग लगा देना चाहते हैं, ये भी जानता हूं, लेकिन जानना चाहता हूं कि इसके लिए देश को ताक पर क्यों रख दिया गया है।
जैसे अभी आपने हवाई जहाज देखा, ऐसे हवाई जहाज में NarendraModi जी और उनके साथ छोटे से हवाई जहाज में अनिल अंबानी।
Rafale की जो फाइलें हैं गायब हो गई। सरकार का सिर्फ एक काम है कि जो चौकीदार है उसको मतलब बचा के रखना।
भगवान राम किसी का व्यक्तित्व समझाते हुए कहते हैं, झूठाई लेना, झूठाई देना, झूठाई भोजन, झूठ चबेना। यानी कुछ लोग झूठ ही स्वीकार करते हैं, झूठ ही दूसरों को देते हैं, झूठ का ही भोजन करते हैं और झूठ ही चबाते रहते हैं।
लोकसभा चुनाव के समय Rahul gandhi हर मोर्चे पर राफेल के जरिए modi सरकार को घेरने की कोशिश करते थे। हर रैली में प्रधानमंत्री NarendraModi के लिए आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल करते थे। दिन रात इनको राफेल ही दिखाई देता था और ये महाशय कान आंख बंद करके केंद्र सरकार को कोसने में जुटे थे। यहाँ तक तो ठीक था, पर कोर्ट के नाम पर भी देश की जनता को बरगलाने में जुट गए ये महाशय। फिर क्या था, कोर्ट ने फटकार लगाई और राहुल बाबू माफी माफी करने लगे। राहुल की इन बचकानी हरकत का BJP ने बहुत फायदा उठाया।
और pm modi समेत सभी BJP नेताओं ने रातों रात अपने नाम के आगे चौकीदार लगा लिया।
ये मिसेल मामा से किसका नाता था बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए? क्या बताइए, देश को लूटने देना चाहिए क्या? पाई पाई का हिसाब मांगना चाहिए कि नहीं मांगना चाहिए? चौकीदार ने अपना काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? चौकीदार ने जागना चाहिए कि सोना चाहिए?
इस शब्द का असर ये हुआ कि हर आदमी सुरक्षाकर्मी अपने को देश का चौकीदार कहने लगा और यहाँ पर राहुल का दांव उल्टा पड़ गया। राफेल केस में रिव्यू पिटीशन पर Supreme Court ने मीडिया में लीक हुए 3 दस्तावेजों पर गौर करने के मामले में सरकार की दलील को नकार दिया था। कोर्ट ने कहा था कि अदालत इन दस्तावेजों को देखेगी, इन्हें कंसीडर करेगी, इसके बाद ही राफेल केस की रिव्यू पिटीशन पर कोई सुनवाई या फैसला करेगी। लेकिन Rahul gandhi ने कोर्ट के हवाले से pm modi के खिलाफ गलत बयानबाजी की। उन्होंने यहां तक कह दिया कि Supreme Court ने मान लिया है कि modi ने अनिल अंबानी की जेब में 30,000 करोड़ रुपए डाले।
526 करोड़ रुपए का हवाई जहाज, देखो हवाई जहाज जा रहा है। ऐसे गए थे NarendraModi, जंबो जेट में फ्रांस गए थे। 30,000 करोड़ रुपए अनिल अंबानी की जेब में डाला।
उच्चतम न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई की अगुवाई वाली 3 जजों की पीठ ने गुरुवार को राफेल सौदे पर सुनवाई की। पीठ ने कहा कि इस मामले में अलग से जांच की आवश्यकता नहीं है। इसे लेकर भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री ravi shankar prasad ने कहा कि Rahul gandhi को देश से माफी मांगनी चाहिए। प्रसाद ने कहा कि Congress पार्टी औपचारिक रूप से देश से माफी मांगे और Rahul gandhi को देश से माफी मांगने की आवश्यकता है।
सब में कमीशन खोरों का अवकाश रखा। भारतीय जनता पार्टी NarendraModi सरकार ने गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील की, जिसमें कभी बिचौलिए का कोई सवाल ही नहीं होता है।
भारत की सुरक्षा की जीत है और NarendraModi सरकार के ईमानदार निर्णय प्रक्रिया की जीत है। सत्यमेव जयते। Congress पार्टी औपचारिक रूप से देश से माफी मांगे और Rahul gandhi देश से माफी मांगे।
फ्रांस के साथ किए गए राफेल समझौते में केंद्र सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप लगने लगे थे, जिसके बाद इस मामले में Supreme Court में याचिका दायर की गई थी। इस मामले में Rahul gandhi ने अपने कई भाषणों में राफेल मामले की जांच, खरीदने की प्रक्रिया, पीएमओ के दखल पर सवाल खड़े किए थे। हालांकि राफेल मामले में Supreme Court ने अपने फैसले में केंद्र सरकार को राहत दी थी। इसके बाद मामले में पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा, अरुण शौरी और वकील प्रशांत भूषण ने Supreme Court में पुनर्विचार याचिका दायर की थी।
पूर्व Congress अध्यक्ष Rahul gandhi ने लोकसभा चुनाव के दौरान Rafale विवाद पर Supreme Court के फैसले के एक विवादास्पद टिप्पणी की थी। Rahul gandhi ने कहा था कि Supreme Court ने मान लिया है कि चौकीदार चोर है। इसके बाद Supreme Court में BJP की सांसद मीनाक्षी लेखी ने याचिका दायर की थी। Supreme Court ने Rafale मामले में पुनर्विचार याचिका को खारिज कर दिया था। Supreme Court ने 14 Rafale जेट के सौदे को बरकरार रखते हुए 14 दिसंबर 2018 के फैसले के खिलाफ Rafale समीक्षा याचिकाओं को खारिज किया था। अदालत के फैसले पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि मैं सर्वोच्च न्यायालय के इस फैसले का स्वागत करता हूं और यह हमारी सरकार के रुख का समर्थन करता है। इस मामले पर भाजपा के कार्यकारी अध्यक्ष jp nadda ने भी ट्वीट किया। उन्होंने कहा, उच्चतम न्यायालय ने Rafale मामले पर पुनर्विचार याचिका खारिज कर दी है। शीर्ष अदालत ने कहा है, Rahul gandhi को पूरा आदेश पढ़े बिना कोई राजनीतिक टिप्पणी नहीं करनी चाहिए थी। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने ट्वीट में कहा कि न्यायालय के फैसले ने एक बार फिर राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi एवं सरकार के दृढ़ संकल्प की पुष्टि की है। फिलहाल मानहानि मामले में Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul gandhi को राहत मिली है। Supreme Court ने Rahul gandhi की माफी को मंजूर कर लिया है और इसके साथ ही कोर्ट ने साफ कर दिया है कि राहुल के खिलाफ कोई भी अवमानना का केस नहीं चलेगा। अपने फैसले में Supreme Court ने कहा कि संवैधानिक पदों पर बैठे लोगों को सावधानी से बयान देना चाहिए। कोर्ट को राजनीतिक विवाद में घसीटना गलत है। कोर्ट ने यह भी कहा कि Rahul gandhi ने माफी मांग ली थी, हमने उनकी माफी को मंजूर कर दिया है और उन्हें माफ कर दिया है। वहीं Rahul gandhi की तरफ से अदालत में पेश हुए वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने पीठ से कहा था कि Congress नेता ने शीर्ष अदालत के हवाले से टिप्पणी करने को लेकर माफी मांग ली है। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई और जस्टिस एस.के. कौल और के.एम. जोसेफ ने कहा कि किसी भी सत्यापन के बिना Rahul gandhi द्वारा प्रधानमंत्री के खिलाफ टिप्पणी की गई, जो कि प्रधानमंत्री के पद के खिलाफ और गलत थी। ऐसी ही समसामयिक घटनाओं से हम आपको हमेशा रूबरू कराते रहेंगे। खबरों का सार और निचोड़ आपके समक्ष रखते रहेंगे। अगर आपको इस विषय पर या किसी अन्य विषय पर हमको कोई सुझाव देना है तो हमें कमेंट कर कर अवश्य बताएं। हमारा YouTube channel HS news subscribe करना न भूलें।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।